आज के हमारी सेशन में हम बात करेंगे गरिमा जी और नीरज जी के साथ data मेनू बार, और data मेनू बार में हम बात करेंगे Get data के बारे में। मान लीजिए कोई data किसी और Excel सीट पे है, उस Excel सीट का data आप यहाँ पे लाना चाहते हैं, लिंक करना चाहते हैं। दूसरी चीज ये भी होती है कि हमें data लिंक करने के साथ साथ उसमें क्यूरी कनेक्शंस हो, फिल्ट्रेशंस हो, बहुत सारी चीजें होती है, उन चीजों पे ध्यान देंगे हम अपने इस क्लासेस में। सबसे बात करते हैं कि दो Excel file को आपस में लिंक कैसे करें कि उस Excel file का जो data है हमारे इस Excel file पे ऑटोमेटिक आ जाए। तो हम Get data पे जाते हैं, फ्रॉम फाइल। फ्रॉम फाइल के अंदर सबसे पहला आता है वर्कबुक। तो दो हज़ार इक्कीस के अंदर में सिर्फ वर्कबुक नहीं, आप पीडीएफ, जेसन फाइल, बहुत सारे फाइलों को कर सकते हैं। तो आज हम बात करने वाले हैं Excel वर्कबुक के बारे में कि Excel वर्कबुक में आप कैसे करेंगे। सो तो फ्रॉम वर्कबुक पर हम क्लिक करते हैं। आप अपने लोकेशन पे जाइए जिस लोकेशन में आपका data सेव है, data को सिलेक्ट कीजिए एंड जस्ट इंपोर्ट पे क्लिक कीजिए। इंपोर्ट पे क्लिक करते ही data कनेक्ट कनेक्शन क्रिएट करेगा और उस फाइल के अंदर जितने भी नंबर ऑफ शीट्स होंगे सारे शीट्स आपको यहाँ पे शो कर। ओके, तो जितने शीट में data है सारा शीट ये शो कर दिया। अब यहाँ पे एक शीट को सिलेक्ट करके अगर आपने इसको कर दिया, यहाँ पे लोड कर दिया, लोड पे क्लिक नहीं हो पा रहा, हाँ लोड हो गया सर, सॉरी, लोड कर देंगे तो आपका एक फाइल का data आ जाता आ गया सर। पर क्वेश्चन यहाँ पे आता है कि उस फाइल के अंदर कई सारे शीट्स थे, मुझे सारे शीट्स का data चाहिए। आपने देखा कि उस फाइल के अंदर बहुत सारे शीट्स थे और सारे शीट्स का data मुझे चाहिए। चलिए हम वापस चलते हैं data menu bar, get data from file, Excel workbook को हमने सिलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद जो हमारा data सी था उसको सिलेक्ट करते हैं, इसका प्रीव्यू यहाँ पे दिख रहा है आपको। उसके बाद इंपोर्ट। अब यहाँ यहाँ दिख रहा होगा एक option, select multiple file item, select multiple file item, इस पे क्लिक कीजिए। उसके बाद देखिए इसके आगे चेकबॉक्स आ गए, तो अपने सीट के जितने, पहले तो आप एक बार चेक कर लें कि कौन कौन से आपके हैं data है, उस तरह से कौन कौन से लेने हैं उस पर देख लीजिए। उसके बाद क्लिक कीजिए, यहाँ क्लिक कीजिए, यहाँ क्लिक कीजिए, यहाँ कीजिए, इस तरह से फाइल को सिलेक्ट कर लीजिए।
अब सिलेक्ट करने के बाद यहाँ आपका लोड दिख रहा है, लोड के नीचे आपको यहाँ दिखेगा लोड टू एंड लोड। लोड के अगर आप लोड करते हैं तो लोड में क्या होगा, आपका data लोड होगा। लोड टू में हुआ कि आपको लोड किस फॉर्म में करना है, आपको फॉर्म Excel में इसमें टेबल में करना है, पिवट में करना है, चार्ट में करना है, या सिर्फ कनेक्शन क्रिएट करना है। इसके बारे में हम बाद में बात करते हैं, फिलहाल हम लोड पे क्लिक करते हैं। ये आपका आ गया, लेकिन data कहीं नहीं आया, तो यहाँ क्यूरीज में आ गया। इस पर डबल क्लिक कीजिए। क्योंकि प्रॉब्लम ये है कि एक आपने कई सारे शीट का data लाया हो तो कई सारे शीट का data वो लेके आएगा कैसे। तो मैंने क्या किया, यहाँ जहाँ हमारा कनेक्शन दिख रहा था, यहाँ पे जो कनेक्शन दिख रहा था, हम किसी एक शीट पे हमने डबल क्लिक कर दिया। जब हमने डबल क्लिक किया तो ये चला गया पावर क्यूरी एडिटर। अब मुझे यहाँ पे कुछ नहीं करना है, अपेंड क्यूरी दिख रहा होगा ऊपर, इस अपेंड क्यूरी को सिलेक्ट करके यहाँ पे अपेंड एज ए न्यू पे क्लिक करना है। More than three three tables, और सिक्वेंसली आप अपना जो जो आपको जो जो सीट का data चाहिए वो यहाँ पे वन बाय वन ऐड करते चले एंड ओके, और यहाँ पे फिर लोड एंड क्लोज कर। तो यहाँ जो अपेंड वन नाम से जो कनेक्शन क्रिएट हुआ है, इसके अंदर इन सातों सीट का data कंबाइन है, एक के नीचे एक के नीचे एक के नीचे। तो इसलिए ये चीजें हुई कैसे, हमने इसके लिए पावर क्यूरी का इस्तेमाल किया। पावर क्यूरी को डिटेल में हम आगे क्लास में पढ़ाएंगे। फिलहाल आपने देखा किस तरह से हम किसी Excel file को हम लोड करते हैं और लोड करने के बाद उस पर हम एडिशन भी करते हैं। आया समझ में सर?
हाँ सर, समझ में तो आया, लेकिन एक डाउट ये है कि जब भी हमने इस तरह लोड किया तो अभी भी वो शीट वन तो खाली दिख रहा है ना, मतलब वो तो एक के नीचे एक अपेंड होके आया पूरा, शीट वाइज नहीं आया ना अभी भी।
देखिए, जो हमने सीट सेलेक्ट किया था तो उसमें सारे सीट के अंदर हेडिंग अलग था, यहाँ पे data कोलेट होके आया। आपको सिंगल सीट चाहिए तो सिंगल सीट ले आइए।
समझे? एक दो सीट चाहिए तो एक दो सीट ले आइए। तो ये जो फैसिलिटी है कि अगर आपके एक ही सीट में दस बीस दाई data है, उसको जो एक के नीचे एक के नीचे कोलेट करेंगे तो कोलेट करने की जरूरत नहीं है, समझे?
नहीं सर, मेरा डाउट ये था कि जो ओरिजिनल Excel file था जहाँ से हमने इंपोर्ट किया, तो उसमें तो लेट से शीट वन से लेके शीट फोर तक शीट वाइज data था, और हमने उसको एक जगह इकट्ठा करके उसको इंपोर्ट मारा, तो वो जो हुआ है वो कोलेट करके एक ही इसके नीचे आया है।
हम्म हम्म हम्म
बट हो सकता है कि sheet one, sheet two, sheet three का हेड मतलब कॉलम नंबर और कॉलम डिटेल अलग हो, तो फिर वो पूरे के पूरा।
तो वर्क नहीं करेगा, जो कॉलम मैच करेगा वही आएगा, जो एक्स्ट्रा कॉलम होगा ना वो एक्स्ट्रा ऐड हो जाएगा सर,
अच्छा, ओके।
ठीक है ना,
हम्म
क्लियर है?
हम्म हम्म।
चलिए
तो इसका सर यूज क्या है, मतलब प्रैक्टिकली, मतलब प्रोसेस तो पता चला है बट।
देखिए इसका यूज आगे पता चले। जैसे मान लीजिएगा आपके पास एक कोई डेटा भेजा है, राइट, आपने उसे बोला कि मंथली data तुम मुझे डाल दो, मंथली data मुझे चाहिए।
हम्म हम्म। ओके।
उसने आपको एक मंथ का data दिया, बट इकतीस अलग अलग सीट्स में दिया, बात समझे?
ओके। ओके हाँ।
जैसे मान लीजिए कि आप सेल्स यूज कर सेल करते हैं, तो आपके पास एक मास्टर data है, data आप बनाते हैं जहां हर दिन का सेल एक के नीचे एक के नीचे कॉपी पेस्ट करते हैं, क्योंकि आपको data एनालिसिस और इसके बारे में जरूर पता है। लेकिन जो लोग फैमिलियर नहीं होते हैं इससे, Excel से, जो लोग रजिस्टर को मेंटेन करना जानते हैं, उन लोग जो data एक Computer में एंट्री करते हैं ना, जैसे रजिस्टर में हर दिन के लिए एक अलग पेज रखते हैं ना, आज का सेल क्लोज हो गया और रजिस्टर में जितना पेज बचा काट के उन्होंने साइन कर दिया, करते हैं ना। हम लोग भी जब पढ़ते थे तो कॉपी के पेज, अगर एक क्वेश्चन लिखा, कॉपी के पेज खत्म माना कि खत्म हो गई या पांच दस लाइन बची हुई है, तो हम लोग वहां पे छोड़ के अगले पेज में लिखते थे। तो सेम हैबिट उन मैनुअल वर्क करने वालों को भी है इसमें। तो वो लोग भी क्या करते हैं कि हर दिन के जो काम होते हैं, जो सेल होते हैं, उसको एक डेटाबेस ना बना के वो हर दिन का अलग अलग सीट रखते हैं ताकि वो खोज सके, क्योंकि उनको फिल्टर और बाकी चीज लगाने में प्रॉब्लम होती है। बात समझ में आया सर?
ओके।
लेकिन जब वो फाइल आपको भेजते हैं तो आपको प्रॉब्लम होती है उनकी एनालिसिस करने के लिए, क्योंकि आपको मंथली एनालिसिस करना है, पिवट लगाना है, फॉर्मूलेज लगाने हैं, तो तीस अलग अलग इकतीस अलग अलग सीट में आपको नेविगेट करना पड़ रहा है। आया समझ सर?
हाँ सर, आया समझ। ठीक है।
अब ऐसे फाइल को आपके पास आता है तो आपके पास तीन रास्ते हैं। पहला रास्ता है कि आप copy paste copy paste copy paste copy paste करते रहो।
दूसरा रास्ता है कि ये जो हमने बताया तरीका, इसका इस्तेमाल कर ले।
Sujeet ji sorry to interrupt, ये क्लिपबोर्ड का ही एक, एक दूसरा ऑल्टरनेटिव है ना कि हम data जो है मतलब एक ही शीट में मर्ज कर सकते हैं।
तो क्लिपबोर्ड तो अलग हो गया, वो तो कॉपी तो करना ही पड़ेगा ना।
ये मुझे समझ, हाँ जी। हाँ जी हाँ जी, समझ गई समझ गई।
तो दूसरा तरीका ये बताया। तीसरा, अगर data ज्यादा ही कॉम्प्लिकेटेड है और ज्यादा ही प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है, हर दिन आ रहा है, तो वीबीए Programming टाइप कर लीजिए। क्या तो वीबीए Programming नहीं करते हैं तो इसके लिए तरीका बेस्ट है कि फाइल को दूसरे फाइल में इंपोर्ट कीजिए और उसको सिलेक्ट कर लीजिए, ताकि एक के नीचे एक के नीचे कॉपी पेस्ट हो जाए। अब यहाँ एक फायदा और भी है, देखिए क्या फायदा है। मैं इस फाइल को एक बार और दोबारा ओपन करता हूँ, जो फाइल सेव है उसको ओपन करता हूँ। इसमें एक देख देखिए कि पहला रो ब्लैंक था, है ना सर, इसमें नहीं है, इसमें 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 देखिए, इसमें है, इसमें है, इसमें है, इसमें है। तो सातवें नंबर रो में देखिए ब्लैंक था, तो उसने इसको कंसीडर नहीं, मतलब ये नहीं किया, मतलब ध्यान नहीं रखा और उसी हिसाब से कॉपी पेस्ट कर दिया। तो ये सिर्फ data को रीड ही नहीं करता है, data को समझता भी है।
कॉलम था ना सर, कॉलम ब्लैंक था ना? हेलो।
हाँ, कॉलम ब्लैंक था।
हाँ, कॉलम ब्लैंक था नहीं सर ने रो बोला तो सात नंबर।
<laughs> नहीं नहीं, कॉलम कॉलम था, फर्स्ट वाला जो कॉलम था ना।
हाँ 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 हाँ, ठीक है ठीक।
जी हाँ, फर्स्ट वाला यहाँ यहाँ नहीं, फर्स्ट नहीं, जैसे data में क्या था कि एक कॉलम जो था यहाँ ब्लैंक,
हाँ हाँ ठीक है ठीक है ओके।
लेकिन जब data कोलेट हुआ तो इस चीज को ध्यान में रखा, क्योंकि सर जो Excel हम यूज कर रहे हैं office इक्कीस यूज कर रहे हैं,
हम्म। ओके।
यहाँ इस तरह की ऐसी चीजें होती रहती, समझ लेता, अंडरस्टैंड कर लेते, ठीक है।
ओके। ओके।
उसके अलावा आप जो है फ्रॉम फाइल में आते हैं तो आप यहाँ से Note Pad की फाइल है या सी एस वी फाइल है, उसको आराम से आप इसको इंपोर्ट करा सकते हैं। इंपोर्ट कराते समय सी एस वी फाइल है, Note Pad की फाइल में आपको बताना पड़ता है कि टैब सेपरेटेड है या कॉमा सेपरेटेड है। ये समझते हैं ना, टैब सेपरेटेड कॉमा सेपरेटेड क्या होता है?
नहीं।
सर नहीं, नहीं सर, नहीं मालूम।
अब Note Pad की फाइल आप आपको बनाते हैं। सबसे पहले बात है कि हम Note Pad की फाइल बनाएंगे, हम data को Note Pad में क्यों रखेंगे? देखिए क्या होता है कि अभी तो चलो हम लोगों की आ, मेल करने की लिमिट बहुत ज्यादा है, तो हम लोग इस data को Excel file को ही मेल कर देते हैं। एक जमाना था जब हम दो एम बी से ज्यादा मेल नहीं कर पाते थे। शायद गरिमा जी तो नहीं देखा होगा, मिलिंद जी शायद आप देखे होंगे वो जमाना। हम आउटलुक के थ्रू मेल करते थे और दो एम बी से ज्यादा की फाइल हम मेल नहीं कर पाते थे।
बट ओके।
तब गूगल आया, गूगल हमें आठ एम बी दिया, आठ से फिर उन्होंने पच्चीस किया था। बी ट्रांसफर डॉट कॉम आया जहां दो जी बी की फाइल को हम भेज सकते थे, तो बड़े बड़े फाइल को हम बी ट्रांसफर डॉट कॉम से भेजते थे। तो उस केस में जब बड़े बड़े data कंपनीज के data बड़े बड़े जब हमें भेजने होते थे ना सर, तो Excel file पे डालते थे तो पच्चीस एम बी, तीस एम बी, चालीस एम बी की बन जाती थी। अभी भी आप Excel में पच्चीस, जीमेल में आप पच्चीस एम बी से ज्यादा फाइल नहीं भेज सकते एज अटैचमेंट। पच्चीस एम बी से ज्यादा फाइल जैसे आप इंक्लूड करते हैं वो क्या हो जाता है, वो ड्राइव में चला जाता है और फिर ड्राइव की लिंक जाती है, फाइल नहीं जाता है, समझे? तो यहाँ पे जो फाइल हम बनाएंगे तो यहाँ पे जैसे कि मैंने अगर कुछ बनाता हूँ तो नेम, तो दो तरीके से बनती है। नेम के बाद मुझे लिखना है सिटी, तो हम टैब देंगे और यहाँ पे अमाउंट। तो ये हो गया टैब सेपरेटेड, कि एक कॉलम से दूसरे कॉलम के बीच में टैब का स्पे, स्पेस है, टैब मतलब कि सेपरेटर है, समझे?
हाँ जी। हाँ जी।
तो जब system में इस चीज को डाला जाएगा तो system क्या करेगा, वो जैसे उसको टैब मिलेगा और टैब के हिसाब से अलग अलग कॉलम में रख देगा, जैसे कि यहाँ है।
हम्म। और यही अगर कॉमा में हो तो?
अभी कॉमा सेपरेटर क्या होता है, जैसे आप आउटलुक से इससे किसी और software से डाउनलोड करते हैं, जैसे टैली से ही data एक्सट्रैक्ट करते हैं तो सी एस वी फॉर्मेट होता है, कॉमा सेपरेटेड फाइल। तो उसमें क्या होता है, जैसे कि नेम हो गया कॉमा, यहाँ पे सिटी हो गई
हम्म। हम्म।
कॉमा, अमाउंट हो गया, फिर एंट्री क्या होगी, Pooja comma Inder Patna, Patna comma fifteen hundred, समझे,
अच्छा। ठीक है, समझ गई।
मोहन कॉमा, इसको बोलते हैं कॉमा सेपरेटेड।
ठीक है। तो मतलब जब भी हम Note Pad से data इंपोर्ट करने का ट्राई करेंगे तो वहां पे हमें एक प्रॉपर फॉर्मेट के अंदर ही data वो करके देगा ना हमें।
अब हाँ, तो कॉमा दो चीजें है, कॉमा सेपरेटेड, टैब सेपरेटेड। अब कुछ software है जो अलग कैरेक्टर के सेपरेशन भी दे सकते हैं, जैसे कॉलम दे सकते हैं, semi colon, comma semi colon दे सकते हैं, इक्वल साइन दे सकते हैं, सेमी कॉलन दे सकते हैं, या कोई अपना खुद का कोई मैंने कैरेक्टर दे सकता है।
हाँ जी। हाँ हाँ।
तो यहाँ पर वो चीज आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा जिससे आपका Note Pad की फाइल अंडरस्टैंड होकर अलग अलग।
हाँ, टेबल फॉर्मेट में है।
अब जो Excel में टेक्स्ट टू कॉलम यूज करते हैं ना, सेम चीज यहां समझिए कि टेक्स्ट टू कॉलम है आपका।
हाँ जी।
ओके,
हम्म,
और इसके बाद इसको लोड पे क्लिक कीजिए तो आपकी Note Pad की फाइल यहाँ पे लोड।
ठीक है।
समझिए सर?
टेक्स्ट टू कॉलम समझ नहीं आया, मतलब ये तो मुझे समझ में आ गया।
टेक्स्ट टू कॉलम से एक ही सेल, एक ही सेल में हम लिख दिया Sujeet comma Delhi comma four fifty hundred, इसको अलग अलग कॉलम में करना है।
हम्म।
तो data मेनू बार में आगे आप पढ़ेंगे टेक्स्ट टू कॉलम,
हाँ जी। ठीक है। हाँ जी।
जहां आपको बताना होता है कि आपका कॉलम किस पे है। हमने बोला कि भाई मेरा कॉमा पर है, इसे कॉमा सेलेक्ट किया, देखा अलग अलग कॉलम कर दिया,
हाँ जी। ओ अच्छा, हाँ जी हाँ जी, समझ गई समझ गई।
समझ गए?
ठीक है। हाँ जी हाँ जी। अच्छा ठीक है, हाँ ये उसी का ही काम किया।
हाँ, तो टेक्स्ट कॉलम उसके लिए इस्तेमाल की जाती है,
हाँ जी।
सर एक बार वो टेक्स्ट फाइल बताएंगे क्या, पुराना वाला जो अभी अभी जो इंपोर्ट किया ना आपने टेक्स्ट टू Excel में इंपोर्ट फंक्शन के थ्रू, वो वाला टेक्स्ट फाइल एक बार ओपन करेंगे क्या? यही नेम सिटी एरिया, इसका सोर्स फाइल टेक्स्ट में। नहीं नहीं, टेक्स्ट फाइल सर।
वो Note Pad था।
हाँ अच्छा, हाँ हाँ, Note Pad Note Pad, हाँ ठीक है ठीक है ठीक है।
तो उसी को बोला था।
नहीं मैं देख रहा था। हाँ हाँ, नहीं मैं देख रहा था कॉलम नेम ऊपर डिफाइंड है क्या।
हाँ फाइन है, वो फर्स्ट रो को कॉलम सेम रहता है, समझ गए?
टेक्स्ट नोट। हम्म हम्म।
तो आपने सीखा कि आप Excel टू Excel कैसे फाइल लेके आएंगे। फाइल के अंदर अभी आ, उसके बाद आता है बारी टेक्स्ट का, उसको इसी तरह से XML, जेसन वगैरह पीडीएफ लेके आ सकते हैं, समझे, और फोल्डर।
Note pad.
तो इसमें एक्सएमएल और जेसन तो मैं नहीं बताऊंगा क्योंकि इसके लिए तो फाइल होना चाहिए या इसकी जरूरत भी कम पड़ती है। पीडीएफ और फोल्डर वाला पार्ट हम आपको कल कराएंगे, काफी इंपॉर्टेंट पार्ट है कि पीडीएफ में data, बहुत सारे लोगों की प्रॉब्लम होती है कि पीडीएफ से data Excel पे आएगा कैसे,
हाँ जी।
और दूसरी कि अगर आ, फुल एक फोल्डर में से अभी आपको अलग अलग शीट थे ना सर,
हम्म
हम्म हम्म।
अलग अलग शीट में क्या था कि data आपने कर लिया, लेकिन एक मान लीजिए एक फोल्डर में बीस फाइलें हैं, मान लीजिए तीस फाइलें हैं, फाइल के बेस पे भेज दिया आपको, तीस फाइलों को लेट कैसे करेंगे, समझे सर?
पीडीएफ में होगा तो।
हेलो,
हाँ पीडीएफ में होगा तो ना।
पीडीएफ नहीं, पीडीएफ में हो या Excel में हो तो उसको कैसे कोलेट करेंगे, तो ये चीज हम कल बनाएं, कल बताएं।
ओके।